जै श्री महाँकाल मंत्र सिद्धी से अनामिक हापका स्वागत करती है गायतरी को गुरु मंत्र कहा जाता है गायतरी ही सर्वो परी मंत्र है प्राचीन काल में बालक जब गुरु कुल में विध्या पढ़ने जाते थे तो उन्हें वेद के आरंभ संसकार के समय गुरू मंत्र के रूप में गायत्री मंत्र की शिक्षा ही दी जाती थी वेद आरंभ वेद माता गायत्री से ही होता था आज के नामधारी गुरू नाना प्रकार के उटपटांग मंत्र पढ़कर गुरू देख्षा की लकीर पिटते हैं पर प्राचीन काल में गायत्री मंत्र के अतरिक्त और कोई देख्षा मंत्र नहीं था भारती धर में ब्रह्मा विष्णु महेश के प्रतीक तीन जीवित देपता भी माने गए हैं माता पिता और गुरू जिस प्रकार से किसी व्यक्ति के माता पिता होना आविश्यक है उसी प्रकार उसका गुरू होना भी जरूरी होता है क्योंकि कोई व्यक्ति अपनी माता पिता का पता ना बता सके या अपने पिता की संबंध में आपरीचित रहे तो उसकी उत्वत्ति अनेतिक मानी जाएगी इसी प्रकार यदि कोई व्यक्ति गुरू रहित हो तो उसको भी आसंस्कृत कहा जाएगा निगुरा एक प्रकार की गाली है जिसका गुरू नहीं है उसकी अध्यात पे क्सू व्यवस्था संदिक्द मानी जाती है गायतरी दीख्षा या गुरू दीख्षा एक ही बात होती है अब आगे जानने की कोशिश करते हैं कि छोटा गायतरी मंत्र कौन सा होता है जिसे हम गायतरी का बीज मंत्री भी कह सकते हैं जैसे सवालाख जाप का पूर्ण अनुष्ठान ना करने वालों के लिए जो लोग सवालाख का अनुष्ठान नहीं कर सकते हैं मंद्रों का उनके लिए 9 दिन का 24,000 का लगो नुष्ठान होता है उसी प्रकार से जो लोग अलप शिक्षे थे हैं आशिक्षे थे हैं बालक हैं छोटे बच्चे हैं या इस्त्रियां जिनकों की घर की कामों से समय नहीं मिल पाता है इतना बड़ा अनुष्ठान करने के लिए उनके लिए लगो गायत्री मंत्र बहुत ही अच्छा मंत्र होता ह जो 24 अक्षर का गायत्री मंत्र याद नहीं रख सकते हैं वे प्रणव और व्यादियां यानि की ओम भूर वह स्वह इतना पंचाक्षरी मंत्र जब करके भी काम चला सकते हैं जैसे चारों वेदों का बीज 24 अक्षर का गायत्री है वैसे ही गायत्री का पंचाक्षरी मंत्र प्रणव और भ्यादिया यानि की ओम भूर्भा स्वह है यह मंद्र स्वल्प ज्यानवालों की सुविदा के लिए बड़ा ही उप्योग है इस मंद्र के द्वारा आप नौ दिन में 24 हजार का अनुष्ठान या सवा लाग का अनुष्ठान आसानी से कर सकते हैं इसको करने से आपका समय की भी बचत होगी और जो याद नहीं रख सकते हैं लोग उनके लिए भी यह बहुत ही अच्छा मंत्र है ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए सब्सक्राइब और लाइक करें मेरी चैनल को जैश्री महाकाल